शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। कलमना क्षेत्र के गुलमोहर नगर में 10 वर्षीय नेहाल मेश्राम की नाला पार करते समय पैर फिसलने से वो सीधा तेज पानी के बहाव में जा गिरा। इस घटना को आज पूरे तीन दिन हो गए हैं, लेकिन अब तक कोई भी सुराग नहीं मिला है। रेस्क्यू टीम इस दिशा में लगातार काम कर रही है, तो वही निहाल के परिजन काफी चिंतित है।
कलमना क्षेत्र के गुलमोहर नगर में नेहाल मेश्राम इस 10 वर्षीय बालक का नाला पार करते समय पैर फिसलने से वो सीधा नाले में जा गिरा। पानी का बहाव इतना तेज था कि बालक कहीं भी दिखाई नहीं दिया। उसकी खोज की जा रही है। इस घटना को आज पूरे तीन दिन हो चुके हैं, लेकिन नेहाल मेश्राम अभी भी लापता दिखाई दे रहा है। इस दिशा में रेस्क्यू टीम काफी अच्छा कामकाज कर रही है। अब तक के इस रेस्क्यू टीम ने नदी और नालों में भी इसकी खोजबीन शुरू की। इस बारे में कलमना के पुलिस निरीक्षक से जब बातचीत की गई तो उन्होंने ये कहा कि हो सकता है कि बालक मौदा के नदी में भी जा सकता है, जिसके चलते रेस्क्यू टीम ने मौदा नदी में भी काफी खोजबीन की, लेकिन अभी भी बालक का पता नहीं चल पाया। निहाल जिस नाले में बह गया है वहां पर जाने के लिए मात्र एक ही सीमेंट का खंभा है। गुलमोहर और लक्ष्मीनगर के लोगों के लिए यह शॉर्टकट का रास्ता है। खोज मुहिम आज भी रेस्क्यू टीम द्वारा की गई, लेकिन अभी भी बालक का कोई भी पता नहीं चल पाया है। रेस्क्यू टीम बालक को खोजने के लिए लगातार अच्छा कामकाज कर रही है, लेकिन बालक का आज तीन दिन होने के बाद भी पता नहीं चला। इस घटना को लेकर गाँव के लोगों में खलबली मची हुई है। इतने नहीं तो दिघोरी नाले में भी रेस्क्यू टीम ने खोजबीन की। रेस्क्यू टीम ने नाले से सटे झाड़ियों में भी उस बालक की खोजबीन की, लेकिन लेकिन बालक का कोई भी सुराग नहीं मिला। इतना ही नहीं तो रेस्क्यू टीम द्वारा अभी भी नदी के हर छोर में खोजबीन जारी है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ संजय मीरे, INBCN News, nagpur.